हेलो विद्यार्थियों, target with lakshya के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो हैलोएल्केन और हैलो एरीन के इस लेक्चर में आज आप लोग पढ़ेंगे यहाँ पर हैलोएल्केन के निर्माण की विधियाँ, यानी कि जो हैलोएल्केन है इसका निर्माण जो है किस प्रकार से किया जाता है, इसके बारे में आपको यहाँ पर बताया जाएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें है हैलोएल्केन। हेलो का मतलब आपको बताया गया, हेलो का मतलब होता है हैलोजन, याद रखिएगा इसका मतलब यहाँ पर है हैलोजन, जिसे हम लोग एक्स से प्रदर्शित करते हैं। इसके बाद एल्क, एल्क का मतलब यहाँ पर कार्बन से होता है, याद रखिएगा एल्क का मतलब कार्बन से। इसके अलावा एन, एन का मतलब यहाँ पर एकल बंध से होता है, एकल बंध। तो ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा हैलोएल्केन, हेलो का मतलब हैलोजन यानी कि आयोडीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, इस प्रकार से यहाँ पर ये हैलोजन। एल्क का मतलब कार्बन और एन का मतलब एकल बंध। और यहाँ पर आप लोग याद रखेंगे कि जो हैलोएल्केन है इससे हम लोग क्या बोलते हैं, इससे हम लोग आर एक्स से प्रदर्शित करते हैं, या फिर इससे बोला जाता है एल्किल हैलाइड, इससे बोला जाता है एल्किल हैलाइड, और इससे हम लोग यहाँ पर प्रदर्शित करते हैं आर एक्स से। तो ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। तो यहाँ पर जो है हैलोएल्केन के निर्माण की विधियाँ आपको पढ़नी है। तो हैलोएल्केन के निर्माण की जो है कई विधियाँ हैं, जैसे कि हैलोएल्केन का निर्माण जो है हम लोग अल्कोहल द्वारा करते हैं। यहाँ पर याद रखिएगा इसका निर्माण जो है यहाँ पर अल्कोहल द्वारा किया जाता है। तो पहली विधि यहाँ पर हो जाएगी अल्कोहल द्वारा। इसके अलावा जो है इसका निर्माण हम लोग एल्केन के हैलोजनीकरण द्वारा करते हैं। तो यहाँ पर आप बता सकते हैं एल्केन के हैलोजनीकरण द्वारा, हैलोजनीकरण द्वारा। इसके अलावा तीसरा आप लोग इसमें याद रखिएगा एल्कीन द्वारा भी हम लोग यहाँ पर हैलोएल्केन का निर्माण करते हैं। तो यहाँ पर आप बता सकते हैं एल्कीन द्वारा। इसके अलावा भी आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा कि इसका निर्माण जो है कार्बोक्सिलिक अम्लों के सिल्वर लवण द्वारा किया जाता है। याद रखिएगा कार्बोक्सिलिक अम्लों के सिल्वर लवण द्वारा। तो यहाँ पर जो है हैलोएल्केन के निर्माण की चार विधियाँ हो गई। अब इसमें से जो विधियाँ मुख्य हैं उनके बारे में हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। तो इसमें सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे अल्कोहल द्वारा जो है, यानी कि अल्कोहल द्वारा जो है हैलोएल्केन का निर्माण किस प्रकार से किया जाता है। तो अब इसके लिए ध्यान दीजिए। तो अब ध्यान दीजिए, इसमें पहला है आर एक्स, यानी कि हैलोएल्केन का जो है अल्कोहल द्वारा विरचन, विरचन का मतलब होता है निर्माण। तो यहाँ पर अल्कोहल द्वारा जो है यहाँ पर हम लोग हैलोएल्केन का निर्माण कई प्रकार से कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर अल्कोहल द्वारा किस प्रकार से निर्माण करेंगे। इसके लिए आप यहाँ पर समीकरण ध्यान दीजिए, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर है अल्कोहल ये हो जाएगा अल्कोहल। इसकी क्रिया आपको करानी है हैलोजन अम्ल से, इसकी क्रिया आपको यहाँ पर करानी है हैलोजन अम्ल से, और जब इसकी क्रिया हैलोजन अम्ल से कराएंगे तो इससे यहाँ पर बनेगा हैलोएल्केन। इसका यहाँ पर इस प्रकार से निर्माण होगा। इसके अलावा इसमें जो है जल यानी कि एच टू ओ ये अलग हो जाएगा यहाँ पर इस प्रकार से। तो यहाँ पर ये पहली विधि है, जब अल्कोहल की क्रिया हम लोग किससे कराएंगे, हैलोजन अम्ल से कराएंगे, तो यहाँ पर बनता है फिर हैलोएल्केन और यहाँ पर जल जो है बाहर निकल जाता है। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर बात हुई है हैलोजन अम्ल की। अम्ल का मतलब जिसमें हाइड्रोजन हो, तो हाइड्रोजन का मतलब यहाँ पर क्या होगा, H, और हैलोजन, हैलोजन का मतलब आपको बताया गया है, हैलोजन में आपका आई हो सकता है, इसके अलावा क्या हो सकता है, बी आर भी हो सकता है, इसके अलावा क्लोरीन भी हो सकता है यानी कि सी एल भी हो सकता है, और अम्ल का मतलब उसमें क्या होगा, हाइड्रोजन, इस प्रकार से। इसका मतलब ये क्या है, हाइड्रोजन आयोडाइड, ये है हाइड्रोजन ब्रोमाइड, और ये यहाँ पर हो जाएगा हाइड्रोजन क्लोराइड। इसकी क्रिया आपको किससे करानी है, यहाँ पर अल्कोहल से करानी है। तो यहाँ पर आपको इसकी क्रिया जो है वो अल्कोहल से करानी है, और अल्कोहल जिसमें यहाँ पर आपको याद रखिएगा, अल्कोहल का मतलब जिसमें कार्बन के साथ एक OH समूह जुड़ा होता है, OH समूह यानी कि OH, इस प्रकार से अगर ये कार्बन के साथ जुड़ा है तो इसे हम लोग बोलते हैं अल्कोहल। जैसे कि यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं सी एच थ्री, इस प्रकार से, तो C H three O H, ये क्या है यहाँ पर, मेथेनॉल, याद रखिएगा इसका नाम होता है मेथेनॉल। तो ये यहाँ पर हो गया अल्कोहल। इसकी क्रिया आप यहाँ पर कराएंगे हैलोजन अम्ल से, इस प्रकार से, या फिर आप इसमें भी ध्यान दीजिए, यहाँ पर भी हम लोग लेते हैं C H three O H और यहाँ पर भी हो जाएगा C H three O H, इस प्रकार से। तो अब ध्यान दीजिए इसमें, अब इसमें यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ से ये एक बंध टूटेगा और यहाँ पर ये H इसके साथ टूट जाएगा, यानी कि यहाँ से आई के साथ जो बंध बना हुआ है ये टूट जाएगा और इधर ये बंध टूट जाएगा, तो ये यहाँ से ये इतना अलग हो जाएगा। इसी प्रकार से सेम यहाँ पर भी ये बंध टूटेगा और इधर यहाँ से ये बंध टूटेगा, तो यहाँ पर ये इतना अलग हो जाएगा। इसी प्रकार से इसमें भी यहाँ पर ये वाला बंध टूट जाएगा और इधर ये वाला बंध टूटेगा, तो ये यहाँ पर ये अलग हो जाएगा। यानी कि तीनों में ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये टूटने पर जो है एच टू ओ ये निकल जाएगा, यानी कि यहाँ से एच टू ओ बाहर निकल जाएगा, यहाँ पर भी एच टू ओ बाहर निकल जाएगा और इसमें भी यहाँ पर एच टू ओ बाहर निकल जाएगा। तो इसका मतलब ध्यान दीजिए, यहाँ पर एच टू ओ बाहर निकल गया, तो यहाँ पर बचा क्या, फिर ये हो जाएगा सी एच थ्री, ये आएगा सी एच थ्री, और इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर सिंगल बॉन्ड आई। इसी प्रकार से यहाँ पर आप लिखेंगे सी एच थ्री और यहाँ पर आ जाएगा बी आर. इसमें ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा सी एच थ्री और यहाँ पर ये आ जाएगा सी एल। तो ये यहाँ पर जो बना है इसे हम लोग बोलते हैं हैलोएल्केन। याद रखिएगा ये यहाँ पर क्या होता है, हैलोएल्केन। तो ये यहाँ पर हैलोएल्केन है, ये भी यहाँ पर हैलोएल्केन हो गया। और इसमें ध्यान दीजिए एच टू ओ जो है यहाँ पर बाहर निकल गया। तो यहाँ पर हाइड्रोजन और आयोडाइड के बीच का बंध टूट गया, इसके अलावा हाइड्रोजन और ब्रोमाइड के बीच का बंध टूट गया और यहाँ पर हाइड्रोजन और क्लोराइड के बीच का बंध टूट गया। तो यहाँ से ध्यान दीजिए एच टू ओ अलग हो गया सभी में। तो इस प्रकार यहाँ पर ये बन गया हैलोएल्केन। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो क्रिया कराई गई है उसमें ध्यान दीजिए आपका आई प्रयोग हुआ है, बी आर प्रयोग हुआ है, इसके अलावा सी एल प्रयोग हुआ है। अब इसमें आप ध्यान दीजिए यहाँ पर जो आपकी ये वाली क्रिया है यानी कि पहली वाली क्रिया, इसमें जो है किसी भी उत्प्रेरक की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन जो दूसरी क्रिया है आपकी ये वाली जिसमें बी आर दिया गया है, तो यहाँ पर इस क्रिया को कराने के लिए यहाँ पर उत्प्रेरक की आवश्यकता होती है। और यहाँ पर जो उत्प्रेरक कार्य करता है वो होता है सांद्र H two S O four. याद रखिएगा सांद्र H two S O four. इस प्रकार से यहाँ पर ये उत्प्रेरक कार्य करता है। उसी प्रकार ये जो तीसरी अभिक्रिया है इसमें भी यहाँ पर उत्प्रेरक कार्य करेगा और यहाँ पर जो उत्प्रेरक कार्य करता है वो होता है निर्जल Z N C L two, Z N C L two. तो यहाँ पर भी उत्प्रेरक कार्य करता है और यहाँ पर भी उत्प्रेरक कार्य करता है, लेकिन इसमें जो है उत्प्रेरक कार्य नहीं करता है। तो उत्प्रेरक क्या होता है इसके बारे में याद रखिएगा। उत्प्रेरक जो होता है ये अभिक्रिया की गति को बढ़ा देता है, यानी कि अभिक्रिया की गति को तेज कर देता है। लेकिन यहाँ पर जो पहला समीकरण लिखा गया है इसमें जो है किसी भी उत्प्रेरक की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर आई का प्रयोग हुआ है, बी आर का प्रयोग हुआ है और सी एल का प्रयोग हुआ है, लेकिन यहाँ पर एफ का प्रयोग नहीं किया गया है। एफ यानी कि यहाँ पर प्रयोग क्या होना चाहिए था, एच एफ, इसका प्रयोग नहीं किया गया। और इसका प्रयोग क्यों नहीं किया गया है इसके लिए आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर कि जो हाइड्रोजन है और इसके अलावा जो एफ है, इन दोनों का आकार जो होता है वो बहुत ही छोटा होता है। तो इन दोनों का आकार जो है बहुत छोटा होता है, इसलिए इनके बीच जो बंध बनता है ये बहुत ही मजबूत होता है और बहुत ही मजबूत होने के कारण ये यहाँ पर टूटता नहीं है। और जब ये यहाँ पर टूटेगा नहीं तो यहाँ पर फिर एच टू ओ अलग नहीं होगा, यानी कि ये अभिक्रिया फिर यहाँ पर नहीं होगी। इसलिए यहाँ पर हम लोग एफ का प्रयोग नहीं करते हैं। तो ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। इसके अलावा इन तीनों में कौन अधिक क्रियाशील है, तो अगर इसकी बात करें तो इसमें ध्यान दीजिए यहाँ पर हम लोगों ने प्रयोग किया है हाइड्रोजन आयोडाइड का, इसके अलावा इसमें प्रयोग किया गया है हाइड्रोजन ब्रोमाइड का और इसमें प्रयोग किया गया है हाइड्रोजन क्लोराइड का। तो यहाँ पर हाइड्रोजन इसका आकार छोटा होता है, यानी कि तीनों में जो हाइड्रोजन है इसका आकार तो सेम ही होगा, लेकिन जो यहाँ पर आयोडाइड है इसका आकार बड़ा होता है। इसके बाद जो बी आर है इसका आकार जो है इससे छोटा होता है।
और इसके बाद जो सी एल है इसका आकार इससे भी छोटा होता है इस प्रकार से। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इसका आकार सबसे बड़ा है, फिर इससे छोटा ये है और फिर इससे छोटा यहाँ पर ये है। तो यहाँ पर जब आकार असमान होते हैं, ध्यान दीजिए दोनों के आकार असमान है, तो यहाँ पर इनके बीच का जो बंध होता है ये कमज़ोर होता है और जल्दी टूट जाता है। याद रखिएगा यहाँ पर असमान आकार के कारण इनके बीच का जो बंध होता है वो कमज़ोर होता है, जिसके कारण ये यहाँ पर जल्दी टूट जाता है। तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में ध्यान दीजिए ये बहुत छोटा है और ये बहुत बड़ा है, इसका मतलब इनके बीच का बंध जो है बहुत ही कमज़ोर है और ये सबसे जल्दी टूट जाएगा। इसमें ध्यान दीजिए ये यहाँ पर इसका आकार जो है इसकी तुलना में बड़ा है, तो यहाँ पर इसके बीच का बंध भी टूट जाएगा, लेकिन ध्यान दीजिए इसकी तुलना में ये कुछ मजबूत होगा और इससे भी ज़्यादा मजबूत कौन सा होगा, ये होगा आपका एच सी एल। लेकिन यहाँ पर जो आपका ये था एच और एफ, और यहाँ पर ये जो एच और एफ है इसके बीच का बंध बहुत ही मजबूत होता है, इसलिए यहाँ पर ये टूटता नहीं है, इसलिए ये यहाँ पर जो है क्रिया नहीं करता है। लेकिन ये यहाँ पर जो है टूट जाते हैं, लेकिन यहाँ पर इनके बीच क्रिया होती है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इनके बीच का बंध जो है सबसे कमजोर होता है और जल्दी टूट जाता है। जल्दी टूट जाएगा तो यहाँ पर अभिक्रिया जो है तेजी से होगी, तो इसका मतलब यहाँ पर इसकी क्रियाशीलता जो है सबसे अधिक होगी। फिर इसके बाद किसकी क्रियाशीलता होगी, इसकी होगी, और फिर लास्ट में सबसे कम इसकी होगी। तो सबसे ज़्यादा क्रियाशील कौन है यहाँ पर, हाइड्रोजन आयोडाइड। इसके बाद फिर कौन है, हाइड्रोजन ब्रोमाइड, और फिर इसके बाद कौन है, हाइड्रोजन क्लोराइड। तो ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा कि सबसे अधिक क्रियाशील जो है यहाँ पर हाइड्रोजन आयोडाइड है। तो ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा इसके बारे में कि सबसे अधिक क्रियाशील जो है यहाँ पर हाइड्रोजन आयोडाइड है। इसके अलावा यहाँ पर ये ध्यान दीजिए जो तीसरा समीकरण लिखा गया है इससे हम लोग बोलते हैं ग्रो प्रक्रम। याद रखिएगा इससे बोला जाता है ग्रो प्रक्रम। तो ये आप लोग याद रखिएगा, अगर पेपर में ग्रो प्रक्रम लिख के आ रहा है तो वहाँ पर फिर आपको इस समीकरण का प्रयोग करना है, आप लोग ये आप लोग याद रखिएगा। अब इसके बाद अगला ध्यान दीजिए इसमें, यहाँ पर जब हम लोग अल्कोहल की क्रिया, याद रखिएगा यहाँ पर जब अल्कोहल की क्रिया यहाँ पर हम लोग कराते हैं फास्फोरस ट्राइक्लोराइड से, फास्फोरस ट्राइक्लोराइड, तो जब यहाँ पर हम लोग अल्कोहल की क्रिया फास्फोरस ट्राइक्लोराइड से कराते हैं तो किस प्रकार से यहाँ पर जो है हैलोएल्केन का निर्माण होगा, इसके लिए ध्यान दीजिए। यहाँ पर है अल्कोहल, अल्कोहल जैसे कि हम लोग लेते हैं, मान लीजिए यहाँ पर C H three O H, तो ये यहाँ पर है आपका अल्कोहल। इसकी क्रिया आपको करानी है फास्फोरस ट्राइक्लोराइड से। फास्फोरस ट्राइक्लोराइड का सूत्र होता है पी सी एल थ्री। इस प्रकार यहाँ पर इसकी हम लोग क्रिया कराएंगे फास्फोरस ट्राइक्लोराइड से। तो जब यहाँ पर इसकी क्रिया कराएंगे तो इसमें हैलोएल्केन किस प्रकार से बनेगा, इसके लिए आप यहाँ पर एक ट्रिक ध्यान दीजिए। आपको ये ट्रिक याद रखनी है तो आपको इस समीकरण को लिखने में कभी भी कोई समस्या नहीं होगी। जैसे कि यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये आपको दिया गया है अल्कोहल, तो अल्कोहल लिखिए आप यहाँ पर C H three O H, इस प्रकार से ये हुआ। इसके अलावा यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर दिया गया पी सी एल थ्री, तो यहाँ पर ये पी हो गया, सी एल थ्री तो एक सी एल इस प्रकार होगा।
दूसरा सी एल ये हो जाएगा और तीसरा सी एल ये हो जाएगा। तो इसमें ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है इसे इस प्रकार से अलग कर दीजिए, यानी कि इस प्रकार यहाँ पर इसे तोड़ दीजिए। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये जो सी एच थ्री है, ये एक सी एच थ्री है, इसके साथ यहाँ पर एक सी एल चला जाएगा, एक सी एच थ्री के साथ एक सी एल जाएगा, तो यहाँ पर दो सी एल जो है बच जाएंगे। तो यहाँ पर दो सी एल ना बचे इसके लिए यहाँ पर आपको जो सी एच थ्री प्रयोग करना है वो कितने प्रयोग करना है, तीन सी एच थ्री। जब तीन सी एच थ्री आप यहाँ पर प्रयोग करेंगे तो इसके साथ जो है ये तीनों सी एल यहाँ पर एडजस्ट हो जाएंगे, यानी कि इसके साथ फिर तीनों सी एल आ जाएंगे। तो यहाँ पर फिर बचेगा क्या आपका ओ एच पी। लेकिन अब ध्यान दीजिए यहाँ पर एच कितने हैं आपके, तीन, ओ कितने हैं, तीन, इसके अलावा यहाँ पर क्या है, पी। तो आपको यही ट्रिक याद रखना है, यहाँ पर आपको इस प्रकार से लिखना है, इसके बाद यहाँ पर इसे तोड़ देना है। तो यहाँ पर आप लोग याद रखिएगा कि एक सी एल जो है इसके साथ आएगा एक सी एच थ्री के साथ, तो इसलिए यहाँ पर आपको सी एच थ्री कितने यूज करने हैं, तीन, ताकि यहाँ पर तीनों सी एल जो है इसके साथ आ जाएं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए फिर क्या बनेगा, थ्री, इसके बाद यहाँ पर आप लिखेंगे सी एच थ्री और इसके बाद यहाँ पर आ जाएगा सी एल, तो three C H three C L इतना हुआ। इसके बाद ध्यान दीजिए प्लस एच कितने हैं यहाँ पर, तीन, तो यहाँ पर लिख दीजिए एच थ्री। इसके अलावा ध्यान दीजिए पी यहाँ पर एक ही है तो पी लिख दीजिए, ओ कितने हैं, तीन, तो H three P O three, इस प्रकार यहाँ पर ये कंपाउंड बन जाएगा। तो ये यहाँ पर जो बना है C H three C L, ये आपका है यहाँ पर हैलोएल्केन। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम लोग हैलोएल्केन का निर्माण करेंगे। तो यहाँ पर थ्री, थ्री होने के लिए यहाँ पर भी आपको ये कितना प्रयोग करना पड़ेगा, थ्री। इस प्रकार से आप इस समीकरण को यहाँ पर संतुलित भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से जो हम लोग अल्कोहल और फास्फोरस ट्राइक्लोराइड के द्वारा भी यहाँ पर जो है हम लोग हैलोएल्केन का निर्माण कर सकते हैं। अब इसके बाद अगला ध्यान दीजिए, अल्कोहल, अल्कोहल इस प्रकार से लिखेंगे। इसकी क्रिया आपको करानी है फास्फोरस पेंटाक्लोराइड से, फास्फोरस पेंटाक्लोराइड, तो यहाँ पर ये हो जाएगा पेंटाक्लोराइड। तो जब हम लोग अल्कोहल की क्रिया फास्फोरस पेंटाक्लोराइड से कराते हैं तो इसके लिए ध्यान दीजिए अल्कोहल, जैसे कि अल्कोहल हम लोग लेते हैं, मान लीजिए C H three O H, इस प्रकार से इसकी क्रिया करानी है आपको फास्फोरस पेंटाक्लोराइड से। तो इसका सूत्र होता है पी सी एल फाइव, इस प्रकार से। तो इसके लिए भी आप ध्यान दीजिए यहाँ पर ट्रिक का यूज करेंगे। आपको ट्रिक किस प्रकार से यूज करना है, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर ये दिया गया अल्कोहल, इसे आप इस प्रकार लिखिए C H three O H और इसके बाद दिया गया आपको पी सी एल फाइव, इससे आप ऐसा लिखिए पी एक सी एल इस प्रकार से, दूसरा सी एल इस प्रकार से, बाकी के तीनों सी एल आप यहाँ पर जोड़ दीजिए, सी एल, सी एल और सी एल इस प्रकार से। और इसे यहाँ पर ध्यान दीजिए ऐसे तोड़ दीजिए इसे, और इस प्रकार यहाँ पर इसे तोड़ दीजिए ऐसे। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर क्या बनेगा C H three C L, तो यहाँ पर आप लिखिए C H three सी एल इस प्रकार से, प्लस इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर ये है पी ओ और सी एल थ्री, तो यहाँ पर लिखेंगे P O C L three plus यहाँ पर ध्यान दीजिए एच सी एल, यहाँ पर ये हो जाएगा एच सी एल। इस प्रकार यहाँ पर ये जो बनेगा ये हो जाएगा हैलोएल्केन। इसी का आपको यहाँ पर निर्माण करना है, तो C H three C L ये यहाँ पर बन जाएगा आपका हैलोएल्केन यानी कि आर एक्स। तो ये हो गया हैलोएल्केन। तो इस प्रकार जो हम लोग एल्कोहल और फास्फोरस पेंटाक्लोराइड के द्वारा भी जो है हैलोएल्केन का निर्माण कर सकते हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगली अभिक्रिया, यहाँ पर जो हम लोग अल्कोहल की क्रिया कराएंगे थायोनिल क्लोराइड से, अल्कोहल और इसकी क्रिया आपको करानी है थायोनिल क्लोराइड से, तो यहाँ पर हो जाएगा थायोनिल क्लोराइड इस प्रकार से। तो अब ध्यान दीजिए अल्कोहल, जैसे कि मान लीजिए हम लोग यहाँ पर लेते हैं C H three O H, ये हो गया आपका अल्कोहल। इसकी क्रिया करानी है आपको थायोनिल क्लोराइड से, इसका सूत्र होता है S O C L two, इसे हम लोग बोलते हैं थायोनिल क्लोराइड। इससे आपको क्रिया करानी है। तो इसके लिए ध्यान दीजिए आप यहाँ पर ट्रिक याद रखिएगा, जैसे कि यहाँ पर आपको ये दिया गया है अल्कोहल, इससे आप इस प्रकार से लिख दीजिए C H three O H, ऐसा लिख सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर दिया गया है थायोनिल क्लोराइड, इसे आप ऐसा लिखिए एस एक सी एल आप यहाँ पर ले लीजिए, एक सी एल यहाँ पर और डबल बॉन्ड ओ, इस प्रकार से लिख सकते हैं। उसके बाद अब ध्यान दीजिए इसे आप यहाँ से तोड़ दीजिए, इतना इधर और इतना इधर। जब इस प्रकार से आप तोड़ेंगे तो ध्यान दीजिए यहाँ पर ये बनेगा C H three C L, इतना हो जाएगा। इसके बाद plus S O two, S एक ओ ये एक ओ ये, तो बन जाएगा एस ओ टू प्लस यहाँ पर बनेगा एच सी एल, इस प्रकार से एस ओ टू ये यहाँ पर गैस है, हाइड्रोजन क्लोराइड ये भी यहाँ पर गैस है, तो ये दोनों यहाँ पर गैस है, बाहर निकल जाते हैं। और यहाँ पर बचता है क्या है आपका, यहाँ पर आपका बचता है C H three C L, यानी कि केवल आपका यहाँ पर हैलोएल्केन बन जाता है। तो ये यहाँ पर जो अभिक्रिया है ये उत्तम अभिक्रिया है, यानी कि इन सभी अभिक्रियाओं में सबसे उत्तम अभिक्रिया यही है। तो आपसे पूछा जाता है कि ये उत्तम क्यों है, तो ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा कि यहाँ पर जो सल्फर डाइऑक्साइड है यानी कि एस ओ टू और एच सी एल ये दोनों गैस हैं, इसलिए ये बाहर निकल जाते हैं, तो यहाँ पर बचता है केवल हैलोएल्केन, इसलिए यहाँ पर ये जो है एक उत्तम अभिक्रिया है। और इस अभिक्रिया में जो है यहाँ पर हम लोग उत्प्रेरक यूज करते हैं पिरीडीन, याद रखिएगा इसमें जो उत्प्रेरक यूज किया जाता है उसे बोलते हैं पिरीडीन। तो ये यहाँ पर उत्प्रेरक हो जाएगा पिरीडीन। अब यहाँ पर अगर हम लोग बात करें कि पिरीडीन क्या होता है, तो इसके लिए आप लोग याद रखिएगा आपको बेंजीन बताया गया है। बेंजीन की जो संरचना होती है वो इस प्रकार से होती है, इस प्रकार से हम लोग बेंजीन की संरचना बनाते हैं। तो यहाँ पर ये बेंजीन होता है। अगर इसमें से जो हम लोग एक कार्बन यहाँ से निकाल दें और कार्बन की जगह पर इसमें नाइट्रोजन का यूज कर दें, तो जब कार्बन निकाल करके इसमें नाइट्रोजन जोड़ देंगे तो यहाँ पर ये बन जाता है पिरीडीन। इससे ही हम लोग बोलते हैं पिरीडीन। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखेगा। इस प्रकार से ये होता है यहाँ पर पिरीडीन। तो यहाँ पर जो उत्प्रेरक यूज होता है यही होता है पिरीडीन आपका। और उत्प्रेरक के बारे में आपको बताया गया कि ये जो है अभिक्रिया की गति को बढ़ा देते हैं। इसके अलावा आप लोग याद रखेगा यहाँ पर जो अभिक्रिया यूज हुई है इससे हम लोग डार्जेन अभिक्रिया बोलते हैं। इससे बोला जाता है डार्जेन अभिक्रिया। ये जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये आप लोग याद रखिएगा कि यहाँ पर ये जो अभिक्रिया है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पेपर में अक्सर आती रहती है। तो ये आप लोग याद रखिएगा, इसे बोलते हैं डार्जन अभिक्रिया। अगर आपको इसके बारे में लिखना हो तो आप बता सकते हैं कि जब अल्कोहल की क्रिया हम लोग थायोनिल क्लोराइड से कराते हैं तो इसमें जो है हैलोएल्केन के साथ जो है SO2 gas और हाइड्रोजन क्लोराइड गैस का निर्माण होता है, जो कि बाहर निकल जाते हैं और इसमें जो है यहाँ पर केवल CH3Cl यानी कि हैलोएल्केन बचता है। और यह जो है एक उत्तम अभिक्रिया है और इसमें उत्प्रेरक जो हम लोग पिरीडीन यूज करते हैं। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर इस अभिक्रिया के बारे में बता सकते हैं। तो अब इसके बाद जो इसकी अन्य विधियाँ हैं उनके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।